Hello students, welcome to my YouTube channel Sushma Raj Gupta. हम लोग कर रहे हैं B.Com-1st Sem Financial Accounting और हमारा जो चैप्टर चल रहा है that is royalty. तो रॉयल्टी की हम लोग फर्स्ट टू वीडियोस अपलोड कर चुके हैं। तो फर्स्ट video में इंट्रोडक्शन और सेकंड video में हम लोग इसकी जर्नल एंट्रीज कर चुके हैं। आज हम करेंगे प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स और प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स के साथ ही हम लेजर अकाउंट्स भी सीखेंगे। ठीक है जी, तो मैं शुरू कर रही हूँ सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन जो हमें बुक में दिया हुआ है, बुक है कल्याणी पब्लिकेशंस की, B.Com-1st Sem Punjab University. तो बुक में दिया हुआ question, the Bihar coal company are lease of a mine on a royalty. हमें पता होना चाहिए कि रॉयल्टी जो दी है वो किस तरह से दी है, that is 50 paisa per ton of coal raise with the dead rent. Dead rent is also known as minimum rent, 30,000 per annum. The power to recoup first 5 years, मतलब फर्स्ट 5 इयर्स में हम इसे रिकूप भी कर सकते हैं। तो हमें तो डाटा 3 साल का दिया है, तो it means कि 5 साल तक हम इसको रिकूप कर सकते हैं। Draft the necessary journal entries. इस क्वेश्चन में मैं जर्नल एंट्रीज नहीं करूंगी, ठीक है, हम लोग सिर्फ लेजर अकाउंट्स ही करेंगे। ठीक है, जर्नल एंट्रीज मैं बता दूंगी। ठीक है जी, तो शुरू करते हैं। फर्स्ट हमें दिया ईयर, ईयर दिए फर्स्ट सेकंड थर्ड। ईयर हो गया फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड। ठीक है, आउटपुट हमें दिए 15,000, 50,000, 75,000। रॉयल्टी हमें दी है 50 पैसा पर टन। 50 पैसा पर टन है तो it means कि इसका हाफ हो गया 7500। 50 पैसा पर टन 25,000, 37,500। मिनिमम रेंट, मिनिमम रेंट हमें दी है 30,000, 30,000, अगेन 30,000। अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, शॉर्ट वर्किंग। पहले साल जो रॉयल्टी है मिनिमम रेंट से कम है तो यहाँ पे शॉर्ट वर्किंग आ गई। दूसरे साल भी शॉर्ट वर्किंग आ गई। तीसरे साल हमें क्या मिला, सरप्लस। सरप्लस कितना है, 7500 का। अब इस सरप्लस से हम क्या करेंगे, शॉर्ट वर्किंग को रिकूप करेंगे। पहले साल तो शॉर्ट वर्किंग है ही है, so there will be no recoupment. यहाँ पे हम रिकूप करेंगे 7500। ठीक है, क्या शॉर्ट वर्किंग को राइट ऑफ करना है? नहीं। क्यों नहीं करना? क्योंकि हम लोग 5 साल तक इस जो बची हुई शॉर्ट वर्किंग है उसको 5 साल तक रिकूप कर सकते हैं। तो हमें डाटा दिया 3 साल का, तो इसलिए इसको राइट ऑफ अभी नहीं करेंगे।
तो नेक्स्ट हमारा जो कॉलम बनेगा वो है पेड का। हम लोग लैंड ओनर को पहले साल पे कर रहे हैं थर्टी थाउजेंड, दूसरे साल थर्टी थाउजेंड, तीसरे साल पे तो हमने thirty seven thousand five hundred करना था, बट क्योंकि हमने शॉर्ट वर्किंग रिकूप की है सो that's why हम पे करेंगे थर्टी थाउजेंड। ठीक है जी, तो अब हम अकाउंट बनाना शुरू करते हैं। तो अकाउंट इसमें हम लोग कौन-कौन से बनाएंगे? हाँ जी, सबसे पहले हम मिनिमम रेंट अकाउंट बनाएंगे। जैसा कि मैंने कल आपसे कहा था कि मिनिमम रेंट अकाउंट तभी तक बनेगा जब तक शॉर्ट वर्किंग है। जब रॉयल्टी मिनिमम रेंट से ज़्यादा होगी तो मिनिमम रेंट अकाउंट नहीं बनेगा। तो मिनिमम रेंट अकाउंट पहले साल आ गया हमारा फर्स्ट ईयर। तो फर्स्ट ईयर हम लोग क्या एंट्री डालेंगे, by royalty by short working. ठीक है जी, तो हमने यही एंट्री डाली थी, royalty short working to minimum rent. Royalty seventy five hundred, short working twenty two thousand five hundred, to minimum rent to landlord account. ठीक है जी, तो हमने पहले साल उसको कितना पे करना है लैंडलॉर्ड को, थर्टी थाउजेंड। तो ये आ गई ड्यू की एंट्री। फिर हम मिनिमम रेंट का ही सेकेंड ईयर लेंगे। तो सेकेंड ईयर में फिर बाय रॉयल्टी, अब दूसरे साल जो रॉयल्टी आई है that is twenty five thousand, by short working, short working आई है five thousand, to landlord, landlord आ जाएगा अमाउंट थर्टी थाउजेंड। ठीक है जी, तो ये आ गया थर्टी थाउजेंड। तो मिनिमम रेंट अकाउंट यहाँ ख़त्म हो गया। ठीक है, अब हम बनाएंगे रॉयल्टीज अकाउंट। सेकंड अकाउंट हमारा होगा रॉयल्टी अकाउंट। हाँ जी, रॉयल्टी अकाउंट में हमने जैसे यहाँ पे बाय रॉयल्टी मिनिमम रेंट लिखा है तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, first year to minimum rent seventy five hundred. जैसे हमें पता है कि जितना भी रॉयल्टी होती थी हम सारी रॉयल्टी किस में डालते थे, बाय प्रोडक्शन। ठीक है, प्रोडक्शन में डाल के उसको क्या करते थे, ख़त्म कर देते थे at the end of the year. Second year जो रॉयल्टी है वो है twenty five thousand by production.
तो जब भी हमने रॉयल्टी अकाउंट बनाना बहुत इजी है, ठीक है जी। टू यहाँ पे तो मतलब कि हमने मिनिमम रेंट अकाउंट बनाया तो यहाँ पे हमें लिखना पड़ रहा है to minimum rent, otherwise royalty to landlord. अभी तीसरा साल देखो, अगर मिनिमम रेंट नहीं है तो फिर हमने क्या करना है, जितनी भी रॉयल्टी है सारी की सारी हमने लैंडलॉर्ड में, टू लैंडलॉर्ड अकाउंट, अमाउंट कितनी है thirty seven thousand five hundred by production account thirty seven thousand five hundred. ठीक है जी। अब हम लैंडलॉर्ड अकाउंट बनाएंगे। लैंडलॉर्ड अकाउंट जो है बहुत इजी, लैंडलॉर्ड अकाउंट, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या लिखा था, टू लैंडलॉर्ड, ठीक है, मिनिमम रेंट टू लैंडलॉर्ड। तो लैंडलॉर्ड अकाउंट में हम क्या लिखेंगे, बाय मिनिमम रेंट। तो पहले साल हमने लैंडलॉर्ड को कितनी अमाउंट पे की, थर्टी थाउजेंड, क्योंकि बिकॉज ऑफ मिनिमम रेंट, क्योंकि रॉयल्टी तो बहुत कम थी, ठीक है जी। सेकेंड ईयर में फिर बाय मिनिमम रेंट कितना, थर्टी थाउजेंड, टू क्या लिखेंगे, कैश थर्टी थाउजेंड। अब आ गया तीसरा साल। तीसरे साल हमने क्या मिनिमम रेंट लिखना है, नहीं। तीसरे साल क्या हुआ, जो रॉयल्टी थी that was more than minimum rent, तो क्या हमने सारी पे कर दी टू कैश, नहीं, हमने पे की सिर्फ थर्टी था, ठीक है, थर्टी थाउजेंड पे कर दी और जो बाकी थी वो हमने क्या किया, रिकूप, शॉर्ट वर्किंग को रिकूप करने के लिए यूटिलाइज कर ली। अब शॉर्ट वर्किंग अकाउंट बनाएंगे। शॉर्ट वर्किंग देखो, पहले साल ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, दूसरे साल फाइव थाउजेंड, तीसरे साल हमने रिकूप की है। तो यहाँ पे एंट्री आई है बाय शॉर्ट वर्किंग, किसमें, मिनिमम रेंट में। और जो शॉर्ट वर्किंग है ये ख़त्म नहीं होती, ये रिकूप होती है, ठीक है जी। हाँ जी, तो पहले साल हम लोग एंट्री करेंगे फर्स्ट ईयर, क्या एंट्री होगी, to minimum rent twenty two thousand five hundred by balance carried up twenty two thousand five hundred. Second year to balance brought down twenty two thousand five hundred, to minimum rent five thousand, By balance carried down. ठीक है जी, दो सालों में क्या हुआ कि जो शॉर्ट वर्किंग थी वो क-, इकट्ठी होके 27,500 हो गई। अब तीसरे साल जो शॉर्ट वर्किंग थी वो 27,500 थी, जिसमें से हमने रिकूप कर दी। रिकूप कर दी तो क्या आएगा, बाय लैंडलॉर्ड अकाउंट। कितनी रिकूप की, 7,500। बाकी राइट ऑफ कर दी नहीं, क्योंकि क्वेश्चन में दिया था कि पहले 5 साल तक हम इसको रिकूप कर सकते हैं, इसलिए हमने इसको कंटिन्यू रखा। हो सकता है तीसरे या चौथे साल ये 20,000 भी रिकूप हो जाए, इसलिए हमने इसे राइट ऑफ नहीं किया, इसे बैलेंस कैरी डाउन किया है। बहुत इजी रॉयल्टी, कोई भी मुश्किल नहीं है। हाँ जी, पहले साल प्रोडक्शन, जैसे हम लोग एक प्रोडक्शन अकाउंट रह गया जिसमें हम लोग क्या करते हैं, जो रॉयल्टी होती है उसको राइट ऑफ करते हैं। तो प्रोडक्शन टू रॉयल्टी पहले साल 7,500, दूसरे साल, अ, 25,000 और तीसरे साल 37,500। नेक्स्ट हम कर रहे हैं थर्ड क्वेश्चन। देखो इसकी जर्नल एंट्रीज और जो, अ, लेजर अकाउंट्स है बहुत ही सिंपल है। ठीक है, प्रॉब्लम आती है कि हमें ये देखना कि रिकूप कैसे करना है, कितनी अमाउंट करनी है, कहाँ तक करनी है, तो वो स्टेटमेंट से सारा क्लियर होता है, वो चीज़ हमने समझनी है। तो Sethi and company to pay Yashpal a royalty, ठीक है, तो सेठ, सेठ एंड कंपनी क्या होगी, लेजी, यशपाल क्या हो गया, लेजर। ठीक है, 5 rupees for each log sold. ठीक है, ये जरूर देखना है कि रॉयल्टी किस रेट पे है। मिनिमम एनुअल पेमेंट है 50,000, ठीक है, और अकाउंट्स क्लोज करने 31 दिसंबर को। If in any year royalty on log sold is less than 50,000, यानी कि शॉर्ट वर्किंग है, if royalty is less than 50,000, Seth and company have to right to deduct the deficiency in the excess of that sum in 2 following years. तो यहाँ पे ये बात कर रहा है कि अगर शॉर्ट वर्किंग अराइज होती है, उस शॉर्ट वर्किंग को हम अगले 2 सालों में रिकूप कर सकते हैं। Point clear. अब इसके बाद आके नंबर ऑफ लॉक सोल्ड, तो हमने कितने लॉक सेल किए हैं। बहुत इजी क्वेश्चन है, बस यहाँ पे 2 फॉलोइंग ईयर्स दिया है। तो पहले हमने जो क्वेश्चन किया फिक्स्ड रिकूपमेंट का था, ये फ्लक्चुएटिंग रिकूपमेंट का है। 8,000, 9,000, 11,000 एंड 18,000। ठीक है, तो ईयर्स अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग है, तो मेरी बुक्स में 2014, फिफ्टीन, सिक्सटीन और सेवनटीन है। ठीक है, number of lock sold eight thousand, nine thousand, eleven thousand, eighteen thousand. तो रॉयल्टी करें, रॉयल्टी रुपीज़ फाइव पर lock, forty thousand, forty five thousand, fifty five thousand, ninety thousand. बहुत सिंपल। इसके बाद आ गया minimum rent fifty thousand, fifty thousand, fifty thousand, again fifty thousand. अब आ गई शॉर्ट वर्किंग। तो पहले साल टेन थाउजेंड, फाइव थाउजेंड, फिर आ गया सरप्लस। सरप्लस कितना है? फाइव थाउजेंड, फोर्टी थाउजेंड। अब हमने शॉर्ट वर्किंग को रिकूप करना है, तो पहले हम टेन थाउजेंड, फाइव थाउजेंड, ये टेन थाउजेंड हम लोग रिकूप कर सकते हैं वन टू टू इयर्स में कर सकते हैं। तो इस साल हमारे पास है कितना, फाइव थाउजेंड ही है। तो टेन थाउजेंड हम लोग एक दो दो सालों में रिकूप कर सकते थे, ठीक है, बट हमने सिर्फ फाइव थाउजेंड रिकूप किया, तो बाकी जो शॉर्ट वर्किंग रहेगी वो राइट ऑफ हो जाएगी, ख़त्म, क्योंकि हमने next two years, following two years, एक दो दो सालों में इसको रिकूप करना था। तो हमारे पास सरप्लस सिर्फ पाँच हज़ार है, तो दस में से हम लोग पाँच हज़ार रिकूप कर देंगे, जो पाँच हज़ार बचा उसे ख़त्म कर देंगे। इसी तरह ये जो फाइव थाउजेंड है, वन टू, इसे दो सालों में हमने रिकूप करना था, ये फाइव थाउजेंड रिकूप हो गया। अब हमारे पास सरप्लस तो फोर्टी थाउजेंड है, बट हमने यूज़ कितना किया, फाइव थाउजेंड, तो नाइन्टी थाउजेंड में से हमने यूज़ किया सिर्फ फाइव थाउजेंड, तो लैंडलॉर्ड को हम कितना पे करेंगे, एट्टी फाइव थाउजेंड। पॉइंट क्लियर है? यहाँ तो हमने फिफ्टी थाउजेंड पे करना है because minimum rent ही पे कर रहे हैं, यहाँ भी हम मिनिमम रेंट पे कर रहे हैं। यहाँ हम फिफ्टी फाइव थाउजेंड पे कर सकते थे, बट हमने क्या किया, फाइव थाउजेंड यूज़ कर लिया तो रह गया फिफ्टी थाउजेंड। यहाँ हम नाइन्टी थाउजेंड पे कर सकते थे, बट हमने फाइव थाउजेंड यूज़ कर लिया तो रह गया एट्टी फाइव थाउजेंड। ठीक है जी, अब टेबल बन गया है। अब जो भी हमें अकाउंट्स चाहिए हम लोग बड़े आराम से बना सकते हैं। अकाउंट्स बनाने बहुत ही इजी है। ठीक है, दो साल हमारे पास शॉर्ट वर्किंग आई है, तो दो साल मिनिमम रेंट अकाउंट बनेगा। तो पहले हम बनाते हैं मिनिमम रेंट अकाउंट।
2014 by royalty by short working 40,000, 10,000 to landlord, to क्या आएगा लैंडलॉर्ड, अमाउंट आ गई 50,000। पॉइंट क्लियर। तो यहाँ 50,000 लिख के अकाउंट्स क्लोज करने हैं, ठीक है जी। देन आ गया नेक्स्ट ईयर, फिर by royalty by short working 45,000, 5,000, 50,000, यहाँ पे आ जाएगा टू लैंडलॉर्ड 50,000, हाँ जी 50,000। तो मिनिमम रेंट अकाउंट यहाँ ख़त्म होता है। इसके बाद हम लोग बनाएंगे रॉयल्टी अकाउंट। रॉयल्टी अकाउंट यहाँ पे हमने रॉयल्टी को क्या किया है, क्रेडिट किया है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, to minimum rent, to minimum rent पहले साल 40,000 बाय पी एंड एल 40,000, ठीक है। अब आप कहोगे कि यहाँ प्रोडक्शन नहीं लिखा, तो अगर कोई प्रोडक्शन मैन्युफैक्चरिंग की बात हो रही है तो ये प्रोडक्शन में जाएगी। अब जहाँ पे हमने लॉक्स सेल किए, लॉक सेल किए तो यहाँ पे प्रोडक्शन नहीं हुई, तो पी एंड एल में जो है हमने राइट ऑफ करना है। 2015 to minimum rent 45,000 by P and L 45,000, ठीक है जी। 2016 to minimum rent, sorry 2016 में तो रॉयल्टी ज़्यादा है, रॉयल्टी ज़्यादा है तो यहाँ पे टू लैंडलॉर्ड, अमाउंट आ गई 55,000 बाय पी एंड एल। आप लोग लैंडलॉर्ड का नेम भी मेंशन कर सकते हो, ठीक है। 2017 टू लैंडलॉर्ड, हाँ जी लास्ट ईयर अमाउंट थी 90,000, 90,000 बाय पी एंड एल 90,000, ठीक है जी। अब हम बनाएंगे लैंडलॉर्ड अकाउंट। यहाँ पे minimum rent, minimum rent to landlord, to landlord, यहाँ रॉयल्टी टू लैंडलॉर्ड है, ठीक है। तो इस इस चीज़ का ध्यान रखना है कि पहले 2 साल मिनिमम रेंट है, फिर 2 साल रॉयल्टी है। तो क्या लिखेंगे, बाय by minimum rent 50,000, क्योंकि यहाँ पे हम उसे क्या दे रहे हैं, मिनिमम रेंट पे कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि रॉयल्टी जो है वो, अ, लेस देन मिनिमम रेंट है। ठीक है जी, 2015 by minimum rent, again it is 50,000, to cash 50,000, 2015, ठीक है, 2016 by royalty 55,000, to cash 55,000, by royalty 90,000, to cash 90,000। बहुत इजी, लैंडलॉर्ड अकाउंट बहुत easy, royalty account easy, minimum rent easy. Short working में बस हमने देखना है कि जो शॉर्ट वर्किंग है, एक तो टू मिनिमम रेंट आएगा और थर्ड ईयर में जाके हमने रिकूप भी की है, राइट ऑफ की है। फोर्थ ईयर में फिर हमने क्या किया, रिकूप की है। तो बस जब हम अकाउंट बनाएंगे तो इस चीज़ का ध्यान रखना। हाँ जी, शॉर्ट वर्किंग अकाउंट, ठीक है जी। तो शॉर्ट वर्किंग में जैसा कि मैंने बताया था 2014 में टू मिनिमम रेंट अमाउंट आ गई 10,000, ठीक है जी। जितनी शॉर्ट वर्किंग अराइज होगी वो हम कहाँ लेके जाएंगे, balance carry down. 2015 to balance brought down 10,000। अब 2015 में क्या हुआ, मिनिमम रेंट फिर से अराइज हो गया, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा by balance carry down 15,000, ठीक है जी। नेक्स्ट आ गया 2016 टू बैलेंस ब्रोट डाउन। अब तीसरे साल हमने क्या किया, एक तो हमने रिकूप की है 5,000 की शॉर्ट वर्किंग, ठीक है, वो तो चली जाएगी लैंडलॉर्ड अकाउंट में। एक हमने राइट ऑफ की है, ठीक है ना, ये जो 10,000 थी वन टू टू इयर्स तक की इसको कंटिन्यू करना था, तो उसमें से रिकूप होगी 5,000, 5 हमने ख़त्म कर दी। ये जो 5,000 है इसको अभी कंटिन्यू करेंगे 5,000।
अब आ गया 2017, to balance brought down 5000 by landlord. Landlord क्यों लिखा? क्योंकि जो 5000 था वो भी इस साल रिकूप हो गया। ठीक है जी। अब रह गया हमारा पी एंड एल अकाउंट। तो पी एंड एल अकाउंट में उसी तरह से हर साल की हम लोग रॉयल्टी डालते जाएंगे। टू रॉयल्टी, जैसे पहले साल 14,000, ठीक है, दूसरे साल to royalty अमाउंट इज 45,000, ठीक है जी। तो तीसरे साल आ गई to royalty it is 55,000, but तीसरे साल हमने शॉर्ट वर्किंग को भी राइट ऑफ किया है तो 5,000 वो आ गया। 2017 to royalty 90,000। Point clear. तो इस तरह से हम लोग जो है रॉयल्टी के क्वेश्चंस आगे भी करेंगे। तो मुझे लगता है कि आपको लेजर अकाउंट जो है वो समझ आ गया होगा। बाकी जितनी भी इसमें प्रॉब्लम्स दी हैं उसमें मतलब कि जैसे स्ट्राइक के क्वेश्चंस है वो कल करेंगे, ठीक है। लेजर अकाउंट्स बनाने आपको आ चुके हैं, तो लेजर अकाउंट्स कुछ डिफरेंट नहीं है, जर्नल कुछ अलग नहीं है। तो नेक्स्ट हमें टेबल बनाना है, उसमें थोड़ा सा होता है कि कैसे हमने शॉर्ट वर्किंग को रिकूप करना है। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक, चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ-साथ क्वेश्चंस ज़रूर करें। ठीक है जी, थैंक यू।